Hello students, welcome to PVR study. बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि पिछली क्लास में अभी-अभी जो आपने पढ़ा था introduction वाले भाग में, अब तक हम लोग घन और घनाभ इस पर आधारित फार्मूले पढ़ चुके हैं। यानी क्यूब और क्यूबाइड का आपको मैंने पढ़ा दिया था। आ, वो क्या बोलते हैं, सी एस ए और टी एस ए ना, कर्व एरिया सर्फेस सरफेस और टोटल एरिया सरफेस, ऐसे कुछ था ना, total surface of area, okay, और कर्व सरफेस ऑफ एरिया, ये आपको पढ़ा चुके हैं। इसमें जो फार्मूले थे जैसे कि वॉल्यूम हो गया यानी आयतन हो गया, वक्र पृष्ठ हो गया, संपूर्ण पृष्ठ हो गया, इसका सारा कंसेप्ट आप सीख चुके हैं। आज अभी आप सिलेंडर एंड कॉन इसके फार्मूले और उनके कॉन्सेप्ट सीखेंगे, यानी बेलन और शंकु का। देखिए सिंपल में अगर हम एक चीज़ आपको बताएं तो आप सबको मालूम होगा कि ये एक वृत्त है। वृत्त से आप लोग परिचित हैं साथियों, वृत्त के बारे में पहले पढ़ चुके हो, इसका सरकमफ्रेंस क्या होता है, एरिया क्या होता है, ये सब आप अच्छे से सीख चुके हो, वृत्त यानी सर्कल के बारे में ना। तो इसी के जैसे एक और भी फिगर बनता है, मतलब इसी के जैसे नहीं, कहने का मतलब इसकी हेल्प से बनता है, उसे सिलेंडर बोलते हैं। जैसे अगर आप यहाँ ध्यान दो थोड़ा सा, ये मैंने खींचा, इसमें से ऐसे बढ़ाया आगे, और इधर भी मैंने एक ऐसे गोला बनाया। तो आप यहाँ ध्यान दो तो यहाँ पर एक सर्कल नीचे बना है, एक सर्कल ऊपर बना है, ये बीच में, इसे क्या बोलते हैं, सिलेंडर बोलते हैं। और जैसे अगर इसके आकार की बात करें तो आपके घर में गैस सिलेंडर होगा, आप देख सकते हो, कोई डिब्बा हो गया उसे आप देख सकते हो। अगर इसके हम आकार की बात करें तो देखिए एक मैं डिब्बा लिया हूँ, आपको दिख रहा है, ये इसमें कुछ है भी लेकिन बताऊंगा नहीं क्या है। ये क्या है, सिलेंडर का एक अच्छा एग्जाम्पल है। इसमें देखो ऊपर भी गोलाई है, नीचे भी गोलाई है, समझ रहे हो, और बीच में क्या है, इसमें हाइट है, यानी दो सर्कल नुमा फेस है इसमें। इसको थोड़ा टाइट कर दूं, नहीं बहना जाइए। तो एक इधर सर्कल बनेगा, एक इधर। अगर इन सर्कल को निकाल दिया जाए तो खोखा तरह हो जाएगा, जैसे इसमें देखो बना है ना। तो ऐसी चीजें जो है उन्हें क्या बोलते हैं, सिलेंडर आकार की बोलते हैं, ठीक है। तो हमें इसमें क्या क्या पढ़ना है पता है, इनके फार्मूलों में हमें इसमें सरकमफ्रेंस पढ़ना है और एरिया, जो कि सरकमफ्रेंस और एरिया आपका सर्कल का सीधा सीधा निकल जाएगा। फिर जो थ्री डी फिगर है इनमें आप C S A curve surface of area और total surface of area find करेंगे, यानी वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ, और इसका आयतन भी निकालेंगे। याद रहे जो आयतन होता है वो थ्री डायमेंशनल फिगर में ही निकलता है, टू डायमेंशनल में नहीं निकलता है। जैसे इसका कोई आयतन नहीं होता है, वर्ग का या आयत का कोई आयतन नहीं होता है, ठीक है। घन और घनाभ के आयतन होते हैं और बेलन का आयतन होता है, ठीक है। सुन रहे हो ना? तो लिखो, चलो इधर साइड हेडिंग लिख लेते हैं, थोड़ा जल्दी हम करने की कोशिश करेंगे। सरकमफ्रेंस देखिए, अब तक आप लोग पढ़ चुके हैं कि वृत्त का जो सर्कमफ्रेंस यानी परिधि होती है, यहाँ लिखा है वृत्त की परिधि यानी सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल। ये आप सबको पता है, अब तक आप पढ़े हो टू पाई आर होता है। क्या होता है? टू पाई आर ना। देखो इसमें सभी फार्मूलों में आपको एक चीज विशेष मिलेगा, वो क्या है? पाई आर। ठीक है, पाई आर सारे फार्मूले में मिलेगा। तो ये टू पाई आर क्या होता है? सर्कमफ्रेंस होता है। इसकी अगर हम बात करें क्षेत्रफल की, यानी एरिया की, जितना इसके अंदर घेरा गया है, तो इसमें भी हम पाई आर का ही यूज करते हैं और सिर्फ इसका स्क्वायर कर देते हैं बस। ओके, यानी आर का स्क्वायर। अब बात करें सी एस ए, यानी सी एस ए का मतलब कर्व surface area, पृष्ठीय क्षेत्रफल या वक्र पृष्ठ की। तो देखिए जरा समझिए, ये आपको दिख रहा है सर्कल है, ये भी सर्कल है, ये क्या है? एक हाइट वाला चीज है। तो भैया हो, यहाँ पे आपको थोड़ा सा समझ के चलना है। जैसा कि परिधि आपने निकाला था, ठीक है, परिधि आपने निकाला था, ये ठीक है, ऊपर ऊपर से ही मतलब है हमें बस। तो टू पाई आर ये परिधि होता है ना, इसमें हाइट भी ले लो बस एच, तो ये हो जाएगा टू पाई आर एच। ये क्या हो गया आपका सर्कमफ्रेंस, यानी आपको ये चीज भी इसमें ले लेना है बस टी एस ए में, सॉरी सी एस ए में, और बाकी जो आप इसका निकाल रहे थे वो चारों तरफ बाउंड्री, वो ठीक है, वही फार्मूला इसमें होता है। संपूर्ण पृष्ठ में क्या होता है बाबू, देखो इसमें सीधा सा बात है, संपूर्ण पृष्ठ में नीचे का भी सर्कल और ऊपर का भी जो सर्कल है इसका दोनों जुड़ जाता है। क्या यानी संपूर्ण पृष्ठ में ये होता है, थोड़ा समझना कि जो आपका ये टू पाई आर एच होता है ना भैया, टू पाई आर एच जो होता है इसी में जुड़ जाता है। क्या जुड़ जाता है? इस वृत्त का क्षेत्रफल और इस वृत्त का क्षेत्रफल। चूंकि एक वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है, इसलिए दोनों वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो जुड़ेगा, तो two pi r square h हो जाएगा। क्या हो जाएगा ये? टू पाई और आर स्क्वायर. इतना समझ में आया? Two pi are square. अब देखो इसमें क्या करेंगे हम, इसमें हम कॉमन ले सकते हैं टू पाई आर, अगर कॉमन लेंगे तो एच प्लस आर बचेगा, ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। तो ये आपका हो जाएगा टोटल सरफेस ऑफ एरिया, यानी संपूर्ण पृष्ठ। यहाँ पे आप इनको ला के लिख सकते हो ऐसे एच प्लस आर, ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। तो ये आपका हो गया तीनों C S A, T S A and circumference. इसको लिख लीजिए। इसी तरह कौन वाला करेंगे, यानी शंकु वाला। देखो बच्चों कमेंट के लिए ना परेशान रहो, कुछ बच्चे कहते हैं लाइव नहीं है, रिकॉर्ड है, कैसे क्या है। बेटा देखो कमेंट अगर हम पढ़ेंगे तो पढ़ा नहीं पाएंगे, इसलिए पढ़ाने दो, क्लास देखो ध्यान से, कमेंट नहीं पढ़ेंगे आज किसी का।
अगला देखिए शंकु। शंकु मतलब जानते हो टोपी, जैसे जोकर की टोपी होती है, नीचे गोला ऊपर एकदम पतली सी। इसकी तिरछी लंबाई को यल मानते हैं, स्मॉल एल। ओके, इसमें देखो, हाँ, इसमें जो अभी खत्म हुआ उसमें मैंने बेलन मानने में बाबू, इसमें मैंने आयतन नहीं बताया था ना, इसको लिख लो चाहे तो, भूल गया था। आयतन क्या होता है जानते हो भाई? सिंपल सी बात है वही, क्या, pi R square H. Pi R square आपको पता है क्षेत्रफल होता है ना, उसी क्षेत्रफल में ऊंचाई का भी गुणा कर देते हैं, उसी को आयतन बोलते हैं। तो पाई आर स्क्वायर एच यानी जो वृत्त का क्षेत्रफल होता है उसी में एच से मल्टीपल कर देते हैं, वो बेलन का आयतन हो जाता है। ठीक है, चलिए इसमें क्या क्या निकालेंगे। इसमें C S A curve surface area, T S A total surface of area and volume. ठीक है भैया, तो देखो मैंने कहा था कि पाई आर सब में रहेगा, ये बात मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, हर एक में पाई आर रहेगा। और आपको क्या करना है भाई, पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो ये सब चीज तो ठीक है जो भी है, इसका आपने निकाला था क्या, पाई आर बोला था ना, एक मिनट भाई रुक, थोड़ा बीच बीच में ओवरलैप कर रहा है, थोड़ा सा कुछ गड़बड़ जा रहा है, कोई बात नहीं। तो पाई आर इंटू इसमें यल से मल्टीपल कर दोगे बस, ठीक है, ओके। टी एस ए में क्या करोगे भैया, इसमें एक काम करना होता है, ये पाई आर एल जो है ये ठीक है, इसी में जोड़ देते हैं, क्या पता है, नीचे वाले का क्षेत्रफल, यानी नीचे वाले जो वृत्त का है उसका क्षेत्रफल इसमें जोड़ देते हैं, पाई आर का स्क्वायर। आपको पता है कि वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है ना, तो इसका जो एरिया है उसमें जोड़ देते हैं। इसमें देखो बाबू आप पाई और आर कॉमन ले लोगे तो यल प्लस आर बचता है, ठीक है, ये आपका फाइनल सूत्र हो जाता है। इसी तरह से वॉल्यूम की बात करें तो इसमें क्या करते हैं बाबू, हाफ सॉरी वन अपान थ्री और पाई आर स्क्वायर एच, इसमें आर एच से मल्टीपल कर देते हैं। ये आपके सारे फार्मूले थे पूरे चैप्टर के। इसमें अगर कोई किसी को कहीं से डाउट है तो बताओ। आपने घन, घनाभ, बेलन और शंकु के सारे फार्मूले देख लिए, सारे कॉन्सेप्ट देख लिए, कैसे फार्मूले आते हैं। अब अगर क्वेश्चन करेंगे तो नॉन स्टॉप सिर्फ क्वेश्चन ही करेंगे। एक्सरसाइज 13.1, 13.2 ताबड़तोड़ सब खत्म हो जाएगा। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। कुछ भी डाउट है तो कमेंट करके बताएं, हम आपकी समस्या का समाधान करेंगे। कमेंट सबका देख रहे हैं, जो डेली आता है उसी का नाम बोलते हैं। इन बच्चों में जो डेली जुड़ते हैं उनका नाम है आनंद जी, नाम है अवंतिका गुप्ता, मनीष कुमार, मनोज यादव और एक राकेश सर के पड़ोसी जी, ये भी रोज जुड़ते हैं, कंफ्यूजन में रहते हैं, कभी लाइव है कि नहीं लाइव है। अ, मानसी और सियाराम मोरेथा और शशि, शाहनवाज, राकेश, प्रियांशी सिंह। तो सभी का बहुत बहुत थैंक यू। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगली क्लास में फिर से मिलेंगे हम, तब तक के लिए थैंक यू।